हलो फिरेंड दगल्फ टेक्निकल में आपका सौगत है और हमेशा की तरह एक नई वीडियो में आप सबका सौगत करता हूँ आज का जो हमारा टॉपिक है वो किरिन इंसिडेंट के बारे में है जब हम कोई गलतियां करते है या कुछ गलती कर बैठते है तो हमारे साथ अंजाम क्या होता है आपको सबको पता होगा कि उसका अंजाम एकसिडेंट या इंसिडेंट ही होता है मतलब एक बरवादी की तरफ होता है जहां पर आपका किरिन डैमेज हो सकता है structure damage हो सकता है और भी हमारे साथ कोई हाथसा भी हो सकता है या दूसरी बात है या कुछ property damage हो सकता है बहुत सारे कारण हो सकते हैं तो ये तो एक नुकसान की बात है लेकिन कहीं हम जानते हैं कि ये नुकसान क्यों होता है अगर हम वो नुकसान को जान ले शायद तो हम से ये गलती नहीं होगी तो मैं इस वीडियो के अंदर आपको एक वीडियो देखांगा आप इसको गौर से देखे इसको बार बार देखे आप वीडियो को रोक कर देखे आपको इसके अंदर इसका जवाब जरूर मिल जाएगा जो इस वीडियो को देखने के बाद मुझे जो जवाब मिला वो ये है सबसे पहले कारण या तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको कारण मैं आपको मैं बता रहा हूँ की सिलिंग का इंस्पेक्शन नहीं हुआ पहला फर्स्ट उसके बाद जो सेकंड है उसमें चोकर हिच बांधा गया ये एक पचास टन का जो किरें है जैसा आप वीडियो में देख रहें पचास टन का किरें है ये सनी किरें होगा शायद क्योंकि इसी तरीके से इसका कलर है और उसके बाद ये जो रेल पर जो ओवरेट क्रें होता है जैसे आप देखे होगे वर्शॉप में बहुत सारे वर्शॉप में इस तरीके से रेल पर चलने वाली जो गेंटरी क्रें भी कहते है इसको ओवरेट क्रें भी कहते है बहुत सारे अलग अलग तरीके का इस क्रें का न कोई भी साइट पर एक्सिडेंट होता है तो आप उस जगह पर जाईए आप उसको यह जानो कि इसके अंदर क्या इंसिडेंट हुआ क्या हाथसा हुआ जब आप उसके बारे में आप जानेंगे अच्छी तरीके से तो आप ने स्टेम आप इस तरीके से गलती नहीं करेंगे इसके अंदर जो कारण था सबसे पहला सिलिंग का इंस्पेक्शन नहीं किया गया उसके बाद जो दुसरा कारण है चोकर हीच चोकर हीच का जैसा आपको पता है उसमें कपसिटी लेस हो जाता है जैसे अगर आपके पास एक टन का कोई सिलिंग है तो उसमें 80% माइनस हो जाएगा मिन्स 80% माइनस नहीं होगा सौरी 80% आपके पास रहेगा उसमें 20% माइनस हो जाएगा मतलब अगर आपके पास एक टन का सिलिंग है वो 800 केजी खाली बचेगा खाली 800 केजी उस सिलिंग के अंदर बचेगा तो आपको इन चीजों पर सबसे ज़्यादा देना चाहिए जब भी हम चोकर हीच लगा रहे हैं इस तरीके से जैसा आप इसक्रियम पर देख रहे हैं चोकर हीच तो उसके अंदर कापसिटी कम हो जाता है 20% capacity कम हो जाएगा तो इन चीज़ों को आप धियान देना होगा उसके बाद आप जो तिसरा point देख रहे हैं से material का center of gravity जो इस किरेंग के अंदर जो accident होने का जो कारण है वो यही है कि material का center of gravity नहीं हुआ जिसके कारण एक ceiling के उपर जादा वेट पड़ा जैसे आपको पता है चोकर हीच में already capacity ceiling के अंदर कम होता है और उसके बाद भी उस ceiling के उपर जादा capacity चला गया जिसके कारण वो कट गया उसके बाद सबसे पहला और सबसे जादा जरूरी इस ceiling के अंदर वो यह सिलिंग पोटेक्शन नहीं था इसके अंदर ceiling protection का जरूर इस्तिमाल करें यह तो सारा गलती तो थाई लेकिन उसके साथ-साथ ceiling protection दी इसके अंदर missing है तो इन सब कारणों के कारण हमारा जो incident हो जाता है और यह बस एक learning है यह वीडियो परपस यही होता है कि हमें एक learning मिले कभी भी आप कोई साइट पर काम कर रहें तो आप इस तरीके से गलती बिलकुल भी ना करें या आप हो या मैं हूँ तो आप इन चीज़ें से सीखें और आप लोग साइट पर भी सेफ रहें और family के साथ हशी खुशी जिन्दगी गुजारें तो फिर मिलते है नेस्ट ही ही रहें